Hello Everyone, टिपिकाज वे में आपका स्वाबत है Friends, आज हम बनाने जा रहे हैं नारियल लडू नारियल लडू बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही जल्दी भी बन जाता है और काफी टेस्टी भी होता है अब हम नारियल लडू की रेसिपी स्टार्ट करते हैं नारियल लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले एक कड़ाई में हम एक चमज घी डालेंगे और फिर उसमें 100 ग्राम डेसिकेटेड कोकोनेट पाउडर डालके उसे लो फ्लेम पर भुनना सुरू करेंगे ध्यान रखे कि फ्लेम हमेशा लो हो परना ये जो डेसिकेटेड पाउडर है वो कहीं जलना जाए हमें इसे लगातार चलाते रहना है हम इसे तब तक घुनते रहेंगे जब तक कि इसका कलर थोड़ा ओफ वाइट ना हो जाए ये देखिए हमारा कोकोनट पाउडर अच्छे से पक चुका है अब इसमें हमने 30 ml मिल्क डाला है और हम इसे फिर मिल्क में अच्छे से भूनेंगे हम इसे तब तक चलाते रहेंगे जब तक कि इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी थिक ना हो जाए और ये स्मूड ना हो जाए ये देखिए अब इसकी कंसिस्टेंसी काफी थिक हो गई है और जो मिल्क था वो भी इसमें अच्छे से मिक्स हो चुका है अब हम इसमें लगभग 30 ग्राम सुगर डालेंगे आप चाहे तो थोड़ा कम्या जादा कर सकते हैं हम इसे लगातार चलाते रहेंगे ताकि सुगर जो है वो कोकरनेट पाउडर के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए दीरे दीरे जब यह पिघलने लगेगा तो यह थोड़ा लिक्विड फॉर्म में आ जाएगा तो हमें इसे थिक कंसिस्टेंसी होने तक चलाते रहना है अब हम इसमें चार चमच मिल्क पाउडर डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम इसे अच्छे से चलाते रहेंगे जब तक कि यह और ठिकना हो जाए कि मैं दोड़ा जाएगा पिर्से से बीघर आएगा तक कि यह और शोड़िक्विड में आम इसे रहें रहें यह जज जढ़ादे हो दो हम इसे शोडG Âट कि यह देखिए अब यह अच्छे से थीप हो चुका है और अब कढ़ाई में चिकती नहीं रहा है आप लोग इसे घुलेदेर और चलाएंगे और आपसे एक अलग बठक्न में निकाल लेगे में अलग बठक्न में निकाल लेगे लेटेएस इदो की निकाल रहा है तो कि अरण सकाए हे खुझे को हमें उसमेर Twos अब इस पे टेसिकेटेड कोकोनट पाउडर से अच्छे से गार्णिश कर लेके प्रेस्समें पाउडर से गार्णिश कर लेके टेसिके टार्णिश कर लेके हैं झाल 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 को लाइक, सब्सक्राइब और सब्सक्राइब